नमस्ते दोस्तों, मैं हूं अमलेंद्र और आप देख रहे हैं बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ रजिस्ट्रेशन नंबर पच्चीस पैंसठ बटे ग्यारह। दोस्तों, ये चैनल आपका है और इस चैनल पर आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बिहार प्रशिक्षित शिक्षक पात्रता परीक्षा 2017 में अनुत्तीर्ण या अनवैलिड हो गए अभ्यर्थियों के लिए दैनिक भास्कर के पटना एडिशन में एक खास न्यूज़ छपा है, जिसमें लिखा हुआ है कि एक्सपर्ट कमेटी करेगी टीईटी रिजल्ट का फैसला, हो सकता है टीईटी रिजल्ट में रिवाइज। तो दोस्तों, आगे लिखा हुआ है कि टीईटी अभ्यर्थी बोर्ड अध्यक्ष से मिले, गलत प्रश्नों पर अंक देने समेत अन्य मांगे रखी। बिहार टीईटी में गलत प्रश्नों पर अंक देने समेत अन्य मांगों को लेकर बुधवार को टीईटी अभ्यर्थियों की कमेटी ने बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर से वार्ता की। कमिश्नर ऑफिस में संगठन के पांच सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल ने उनसे मुलाकात की। इसमें मुख्य सचेतक अशोक झा, नीरज कुमार, सोनू कुमार, अविनाश कुमार, अमरेंद्र कुमार शामिल थे। अशोक झा और नीरज कुमार ने बताया कि बोर्ड अध्यक्ष ने रिजल्ट रिवाइज करने की बात कही है। अध्यक्ष ने बताया कि टीईटी और प्रश्नों से जुड़ी आपत्तियों की एक्सपर्ट कमेटी जांच कर रही है, उसकी रिपोर्ट के आधार पर फैसला होगा। अगर प्रश्न गलत होते हैं तो रिजल्ट रिवाइज किया जाएगा। रिवाइज रिजल्ट से पहले बोर्ड आंसर की भी जारी करेगा। वार्ता के दौरान अध्यक्ष ने कहा कि गलत प्रश्नों पर अंक बोर्ड नहीं दे सकता, शिक्षा विभाग के आदेश के बाद ही इस पर फैसला लिया जा सकता है। तो दोस्तों, आपने देख लिया कि बिहार प्रशिक्षित शिक्षक पात्रता परीक्षा 2017 में अनुत्तीर्ण हो गए अभ्यर्थियों के द्वारा लगाया गया आरोप, गलत प्रश्न पत्र और आपत्ति पर बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि एक्सपर्ट कमेटी करेगी टीईटी रिजल्ट का फैसला, रिजल्ट का रिवाइज भी हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय शिक्षक संघ।